नमस्कार दोस्तों, मैं हूं एसपी शर्मा। आप देख रहे हैं green garden channel. Green garden channel में आप सभी को स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा Ixora flower plant की Care आप लोग April month मे कैसे करेंगे। यानी कि आप लोगों ने प्रूनिंग किया था और प्रूनिंग के बाद आप लोगों ने एक आध बार फर्टिलाइज़र दिए होंगे और अभी April month चल रहा है, आपके फ्लावर प्लांट अभी फ्लावरिंग करने वाले हैं, तो अभी आप लोग फर्टिलाइज़र क्या देंगे, Care कैसे करेंगे ताकि आपकी फ्लावर प्लांट अच्छे हेल्दी रह सके और अच्छा से फ्लावरिंग भी कर सके। ये देखिए, ये फ्लावर प्लांट की जो ग्रोथ है कुछ ज़्यादा है। ये देखिए न्यू न्यू लीफ है और बाजू में रखा ये फ्लावर प्लांट की ग्रोथ थोड़ा सा स्लो है। एक बात आप लोग ध्यान रखिएगा, Ixora flower plant की ग्रोथ हमेशा स्लो ही रहते हैं, ये स्लोली ग्रो करते हैं, बहुत फास्ट ग्रोथ नहीं होता है। फास्ट ग्रोथ ओनली फॉर बारिश की टाइम में होता है, बाकी टाइम ये स्लो स्लो ग्रो करते हैं। चलिए न्यू लीफ की कलर देखिए, लाइट ग्रीन कलर है, लेकिन इसमें ये जो फ्लावर प्लांट है, Ixora flower plant है, इसमें बहुत जल्द आयरन डेफिशिएंसी हो जाते हैं। देखिए कुछ लीफ जो है आयरन डेफिशिएंसी है और ये फ्लावर प्लांट में मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी भी होता है, सल्फर डेफिशिएंसी भी होता है और बहुत ज़्यादा होते हैं। आप लोगों ने कभी-कभी देखा होंगे आपकी फ्लावर प्लांट में इतना ज़्यादा सल्फर की कमी आ चुके हैं, आपकी फ्लावर प्लांट के जो लीफ है पूरे लीफ वाइट कलर के हो चुके हैं। और एक बार अगर वाइट कलर की हो जाते हैं तो वो प्लांट को सही कर पाना बहुत ही मुश्किल होता है। अब मैं सबसे पहले बात करूंगा, ये जो न्यू न्यू ब्रांचेस आ रहा है, न्यू न्यू टिप्स आ रहा है, सभी टिप्स में अभी फ्लावर खिलने वाले हैं। तो अभी आपको ये जो टिप्स है, टिप्स को प्रोटेक्ट करना है। प्रोटेक्ट करने के लिए Confidor वन एम एल एक लीटर पानी में मिला के अच्छा से स्प्रे करेंगे। अभी हफ्ते में एक बार स्प्रे करना है, ध्यान रखना है, हफ्ते में एक बार, क्योंकि ये फ्लावर प्लांट के ऊपर बहुत ज़्यादा थ्रिप्स की अटैक होता है। ये कुछ लीफ देखिए आप लोग, कहीं से कट चुके हैं, कहीं टेढ़ा है। It means इसके ऊपर पहले थ्रिप्स लग चुके थे और अभी थ्रिप्स नहीं है, सही हो चुके हैं। थ्रिप्स लगने से लीफ ऐसे कट देते हैं, ऐसे ही हो जाते हैं, क्योंकि लीफ के न्यू न्यू लीफ के जब रस चूस लेते हैं उस टाइम इसकी पत्ते ऐसे हो जाते हैं। आपको हमेशा हफ्ते में एक बार Confidor ज़रूर स्प्रे करना है। आपके पास अगर Confidor नहीं है, Tafgor है, रोगर है, यूज करें, दो एम एल एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करें, अच्छा रिजल्ट मिलेगा।
आप अगर Confidor यूज करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा। Fungicide आप पंद्रह दिन में एक बार fungicide देंगे, पंद्रह दिन में, इससे पहले देने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। Fungicide में आपके पास Ridomil gold है, दो ग्राम एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करें, अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ये फ्लावर प्लांट अभी ग्रोथ पीरियड में है तो PGR प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना है। हफ्ते में एक बार प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर स्प्रे करना है। दो एम एल एक लीटर पानी में मिलाइए और ये फ्लावर प्लांट के ऊपर अभी स्प्रे करें। हफ्ते में एक बार आप अगर स्प्रे करेंगे तो सागरिका और नहीं तो बायोविटा एक्स और नहीं तो ओमेगा गोल्ड प्लस, तीनों में से कोई भी है आपके पास एक लीजिए, दो एम एल एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करें, आपको ज़बरदस्त रिजल्ट मिलेंगे। आपके पास अगर miraculan है, पीक बूस्टर है, तो आप miraculan और नहीं तो पीक बूस्टर दो एम एल एक लीटर पानी में मिला के तीन हफ्ते में एक बार स्प्रे कर सकते हो। ध्यान रखिएगा, miraculan हम हफ्ते में एक बार स्प्रे नहीं कर सकते हैं, तीन हफ्ते में एक बार स्प्रे करेंगे तो अच्छा रिजल्ट आएगा। जिस टाइम फ्लावरिंग आना स्टार्ट होंगे उस टाइम आप miraculan को स्टॉप कर देंगे, लेकिन सागरिका, बायोविटा एक्स या ओमेगा गोल्ड प्लस, ये तीनों में से कोई भी आपके पास होगा आप उसको चालू रखिए, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रेंट अभी ये फ्लावर प्लांट को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रेंट आप दो ग्राम एक लीटर पानी में मिलाइए और ये फ्लावर प्लांट के ऊपर पंद्रह दिन में एक बार स्प्रे करें, बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए है, पंद्रह दिन में एक बार। उत्कर्ष कम्बी टू लीजिए, अच्छा रिजल्ट है। और जो मैं फर्टिलाइज़र बताऊंगा, ये फर्टिलाइज़र आप लोग पंद्रह दिन अंतर से एक बार देते रहिए, बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं है। मस्टर्ड केक लिक्विड फर्टिलाइज़र आप लेकिन अभी जब तक बारिश नहीं होगी यानी कि मानसून नहीं आएगी तब तक आपको mustard cake liquid fertiliser use करना है हफ्ते में एक बार, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा मस्टर्ड केक लिक्विड फर्टिलाइज़र से। फर्टिलाइज़र के लिए हम कुछ ऑर्गेनिक और कुछ इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र लेंगे। देखिए, ये प्लांट को हम लोगों ने रिपोर्टिंग किया था, रिपोर्टिंग करते समय इसमें कुछ ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र हमने दिए हैं लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं दे पाए, तो अभी कुछ ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र हमको देना है। और सॉइल देखिए, हमेशा आपके पॉट के सॉइल ऐसा ही रहना चाहिए, बहुत ज़्यादा सॉगी या गीली होंगे तो आपको रिजल्ट अच्छा नहीं मिलेगा। ये देखिए, इसके नीचे आप लोग देख पा रहे हैं हल्का मॉइस्चर बना हुआ है। ऐसे ही सॉइल आपके पास होना चाहिए। आपके सॉइल अगर बहुत ज़्यादा सॉगी होगा तब आपको अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा, इस बात को ध्यान रखना है।
अभी हम ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र ले लेते हैं। ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र लेने के लिए हम लेंगे कुछ ऑर्गेनिक फास्फोरस और ऑर्गेनिक नाइट्रोजन। ये स्लो रिलीजिंग की काम करेंगे। ये है Bone meal. हम यहाँ से एक चम्मच Bone meal लेंगे। देखिए ऐसे भर के एक चम्मच हम Bone meal लेके ये पॉट के चारों साइड में ऐसा करके डाल देंगे। और इसके बाद हमको लेना है Horn meal. एक चम्मच हमको लेना है Horn meal. ये देखिए ये हमने Horn meal डाल दिए है। इसके साथ हमको देना है Neem Khali. है देखिए Neem Khali है, एक चम्मच भर के हम Neem Khali देंगे। और इसके साथ हमको देना है Epsom salt. ये देखिए मैग्नीशियम सल्फेट एक चम्मच देना है। आठ से लेके बारह इंच की पॉट में एक एक चम्मच देना है। Bone meal, horn meal, Neem Khali, Epsom salt ये हमने दे दिए। ये फ्लावर प्लांट में अभी फ्लावर खिलने वाले हैं तो हमको Potash तो ज़रूर देना है। Potash में मेरे पास S O P, N P K zero zero पचास या पोटाशियम सल्फेट या सल्फेट ऑफ Potash, कुछ भी कह सकते हो आप। यहाँ से हम ये चम्मच की आधा चम्मच लेंगे। ये देखिए आधा चम्मच हो चुके हैं। आधा चम्मच लेके हम ऐसे चारों साइड में ऐसे बिखेर देंगे। इसके साथ हमको केमिकल फास्फोरस और नाइट्रोजन भी देना है। तो क्या लेना है हमको, DAP। मेरे पॉट की साइज़ दस इंच है तो हम कम से कम पंद्रह से अठारह ग्रैनुल्स DAP होगा, उस हिसाब से लेंगे। ये देखिए आप काइंडली काउंटिंग करके लीजिए। ये हमने DAP डाल दिए हैं। ठीक सेम डोज सेकेंड प्लांट को भी देना है, सेम देंगे, बिल्कुल भी कम या ज़्यादा नहीं करेंगे। सेकेंड प्लांट को भी हमने डाल दिए हैं फर्टिलाइज़र, देखिए सेम क्वांटिटी में। अब हल्का हाथों से हम गुड़ाई करेंगे। हल्का हाथों से गुड़ाई करने का मतलब हमने जो भी फर्टिलाइज़र दिए हैं ये फर्टिलाइज़र सॉइल के साथ बहुत ही अच्छा से मिक्स हो जाए। ये हमने हल्का हाथों से गुड़ाई कर दिए हैं, इसकी भी गुड़ाई करेंगे। बहुत ज़्यादा डीपली गुड़ाई काइंडली आप ना करें।
ये देखिए, हमने गुराई कर दिए हैं और इसके बाद हमको पानी डाल देना है। फर्टिलाइज़र देने के बाद जब भी हम पानी डालेंगे अच्छा से पानी डाल देंगे। ये हमने पानी डाल दिए हैं। और एक बात ध्यान रखिएगा, Ixora flower plant को आपको फुल सनलाइट में ही रखना है, शेड में बिल्कुल भी ना रखें। फुल सनलाइट बहुत ज़्यादा पसंद है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया है, और अगर पसंद आता है तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब जरूर कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो लेकर आऊँ आप तक तुरंत पहुँच सके। दोस्तों आज यही तक है, इसके बाद फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ, नया जानकारी लेकर आएंगे। Thanks for watching.